हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका और वीडियो में बात करने वाले हैं आईपीएल में जो मैच खेले आने वाला है यहाँ पर पंजाब वर्सेस हैदराबाद के बीच में। दोस्तों इस मैच के लिए हम लोग वीडियो में बात करने वाले हैं ग्रैंड लीग टीम के बारे में। इस मैच के लिए दोस्तों मैं आपको ग्रैंड लीग का परफेक्ट कैप्टन वाइस कैप्टन बताने वाला हूँ, जो कि आपको भाई ग्रैंड लीग में आपको इस मैच में टॉप की रैंक ला के देने वाला है। एक एक प्लेयर्स के बारे में दोस्तों वीडियो में बताऊंगा कि पंजाब और हैदराबाद की तरफ से कौन सा प्लेयर है जो कि इस मैच में फ्लॉप होने वाला है, स्मॉल लीग की टीम में कौन सा प्लेयर है जिसका सिलेक्शन परसेंटेज 80% के ऊपर, उसको आपको ड्रॉप करना और आपको 4 मेंबर में एक तरफा आप क्लीन स्वीप करके जाओगे, क्योंकि वो आपके भाई अपोनेंट सभी उसको लेके आएंगे स्मॉल लीग में हाई सिलेक्शन वाले प्लेयर को, लेकिन आपको उसको ड्रॉप कर देना और आप एक तरफा स्मॉल लीग में क्लीन स्वीप करोगे, जैसे कि दोस्तों हम लोगों ने कल के मैच में भी क्लीन स्वीप किया हुआ है। एक एक प्लेयर्स के बारे में दोस्तों डिटेल्स में आपको वीडियो में बात करने वाला हूँ, वीडियो पूरा देखना दोस्तों। अगर आपको ग्रैंड लीग विन करना है, स्मॉल लीग विन करना है तो 10 से 12 मिनट की वीडियो भाई पूरा देख लेना, आपको बहुत कुछ समझने और सीखने को मिल जाएगा। सबसे पहला दोस्तों इस वीडियो को जितने भाई लोग देख रहे हैं, रिक्वेस्ट है सबसे पहला इस वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों देखो हम लोग आप लोगों से पैसा बिल्कुल नहीं लेते हैं, ग्रैंड लीग के लिए पूरी मेहनत हम लोग करते हैं, स्टैट्स निकालते हैं, उसके आधार पर आपको प्रेडिक्शन देते हैं। तो आप लोग को करना क्या है, सिर्फ आपको वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो भाई जितने वीडियो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, जितने भाई लोग, प्रत्येक सदस्य इस वीडियो को सबसे पहला मेरे भाई लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना भाई, ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे बुलेट ट्रेन की तरह। बाकी इस मैच की जो हमारी फाइनल ग्रैंड लीग की टीम रहेगी, स्मॉल लीग की टीम रहेगी, वो भाई हम लोग अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल देंगे फ्री में, कोई चीज़ का पैसा नहीं मेरे भाई, आप लोग जाके ज्वाइन कर लेना, वहाँ से भी टीम आप लोग कॉपी कर सकते हो। टॉस होने के बाद लाइनअप आएगा ना, तो वहीं पर आपको इस मैच की grand league plus small league की 4 मेंबर की टीम मिल जाएगी। टेलीग्राम का लिंक मेरे दोस्त वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन दोनों जगह पे दिया हुआ है, कहीं से भी आप लोग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। ए टू जेड सब कुछ फ्री मिलता है, कोई चीज़ का पैसा नहीं। डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक है, आप लोग चाहो तो टेलीग्राम भी ज्वाइन करके रख सकते हो मेरे भाई, क्योंकि वहीं पर आपको इस मैच की फाइनल टीम मिलेगी। ट्रम्प कार्ड प्लेयर जो भी आएगा वो भी वहीं पर बताया जाएगा, प्लस पिच रिपोर्ट जो रहेगी वो भी वहीं पर बताया जाएगा। तो मतलब दोस्तों ए टू जेड जानकारी आपको वहीं पर मिलने वाली है टेलीग्राम पर टॉस होने के बाद जब लाइनअप आ जाता है दोस्तों, कौन सा बॉलर कितने ओवर बॉलिंग करेगा, कौन सा बैट्समैन कितने नंबर पर बैटिंग करने के लिए आएगा, कौन सा टीम पहले बैटिंग कर रही है, कौन सी टीम पहले बॉलिंग कर रही है, उसके अकॉर्डिंग ही दोस्तों हमारी फाइनल ग्रैंड लीग की और स्मॉल लीग की टीम बनती है। तो भाई मेक श्योर आप लोग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन किए रहना, डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में लिंक है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखोगे ना तो भाई यहाँ पर पंजाब लास्ट का मुकाबला विन करके आ रही है, वहीं पर हैदराबाद का भी देखोगे तो लास्ट का मुकाबला विन करके आ रही थी। हेड टू हेड में भी आपको देखने को मिल जाएगा एकदम कांटे का मुकाबला, लेकिन उससे पहले यहाँ पर आप रिसेंट फॉर्म में देखोगे ना तो दोनों टीम एकदम विन करके आ रही है। अब यहाँ पर दोस्तों जो मैच खेला है ना, यहाँ पर महाराजा यादवेंद्र सिंह इंटरनेशनल स्टेडियम मालनपुर में खेला जाएगा, ठीक है, जो कि यहाँ पर दोस्तों बैटिंग पिच रहती है और यहाँ पर पेसर्स को काफ़ी शानदार मदद मिलता है। गुड फॉर पेसर्स का मतलब है यहाँ पर फास्ट बॉलर को काफ़ी शानदार मदद मिलेगा, जो लाइन लेंथ जिसकी अच्छी रहेगी, ठीक है। बाकी यहाँ पर मौसम साफ रहेगा, कोई भी बारिश होने की संभावना नहीं है, यहाँ पर एकदम मौसम साफ आपको दिखेगा।
लास्ट के यहाँ पर देखोगे ना तो पाँच टी ट्वेंटी में तो जो भी टीम पहले बैटिंग करती है तो यहाँ पर इस ग्राउंड पर एवरेज स्कोर 171 का है। मतलब इस पिच पर जो भी टीम पहले बैटिंग करेगी 170, 180, 190 रन आपको बनाती हुई दिख जाएगी। टोटल विकेट अभी तक इस ग्राउंड पर जो गिरे ना पाँच टी ट्वेंटी में बारह विकेट गिरे, जिसमें से यहाँ पर पेसर्स ने नौ और यहाँ पर स्पिनर्स ने तीन विकेट निकाला हुआ है। मतलब स्पिनर्स के डबल मुकाबले यहाँ पर फास्ट बॉलर आपको विकेट निकालते हुए दिख जाएंगे। तो फास्ट बॉलर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। कौन सा रहेगा आगे मैं आपको वीडियो में बताता हूँ, वीडियो पर आप लोग बने रहिएगा। हेड टू हेड में देखोगे तो टोटल मुकाबले अभी तक नौ खेले गए, जिसमें से यहाँ पर पंजाब ने पाँच, सॉरी पंजाब ने चार और हैदराबाद ने यहाँ पर पाँच मुकाबला विन किया। मैंने आपको बोल रहा था ना दोस्तों, देखो रिसेंट फॉर्म ठीक है, लेकिन भाई हेड टू हेड में एकदम कांटे का मुकाबला, टक्कर का मुकाबला होने वाला है इस मैच में भी। और अब पिछले सा पिछले भी ये लोगों ने एकदम काफ़ी टक्कर का मुकाबला ही खेला हुआ है, ठीक है। देख रहे हो यहाँ पर पाँच मुकाबला यहाँ पर हैदराबाद, चार मुकाबला यहाँ पर पंजाब ने विन किया हुआ है। तो हम लोग आ गए थे यहाँ पर विकेट कीपर में। तो यहीं से दोस्तों हमारी ग्रैंड लीग की और यहीं से हमारी स्मॉल लीग की टीम बनेगी। तो आप लोग इस यहाँ से वीडियो को जरा से भी स्किप मत करना मेरे भाई। अगर आपको ग्रैंड लीग विन करना है, स्मॉल लीग में डेली पैसा कमाना है, तो भाई आपको वीडियो पूरा देखना ही पड़ेगा। फ्री में कोई चीज़ नहीं मिलती है, ठीक है। थोड़ा बहुत आपको समय देना पड़ेगा, ठीक है। तो आप लोग वीडियो देखोगे शुरू से लेकर अंत तक तो आप भी बहुत कुछ सीखने को मिल जाएगा और आप भी घर बैठे ढेरों सारा पैसा कमा सकते हैं, जैसे कि हम लोग कमा रहे हैं मेरे भाई, ठीक है। अब यहाँ पर विकेट कीपर में देखो हेनरिक क्लासन है, जॉनी बेयरस्टो है, जितेंद्र शर्मा है, तीनों ही आपको विकेट कीपर में दिख रहे हैं। अब भाई देखो यहाँ से किसको कब लेना मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। सबसे पहले मैं आपको एक, एक चीज़ बता दूँ, ग्रैंड लीग विन करना है ना तो कम से कम आपको तीन से चार कॉम्बिनेशन बनाने पड़ेंगे, ठीक है। एक टीम बना के ग्रैंड लीग विन करना चाहते हो तो भाई वो एक करोड़ में से ना एक बंदा रहेगा जिसका नसीब इतना तगड़ा रहेगा कि वो एक टीम से ग्रैंड लीग विन कर ले भाई, वो भी दो करोड़ रुपए वाली की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। आपको विन करना है तो आपको तीन से चार कॉम्बिनेशन बनाना पड़ेगा भाई। क्या पता आप इतने नसीब वाले नहीं हो कि एक टीम से आप विन कर पाओ, और हो सकता है आप तीन चार कॉम्बिनेशन बना के भी विन नहीं कर पाओ। कोई कोई तो ऐसे रहते कि भाई बीस कॉम्बिनेशन बना के भी विन नहीं कर पाते, ठीक है। तो थोड़ा बहुत यहाँ पर नसीब का भी खेल है मेरे भाई। तो यहाँ पर देखो हेनरिक क्लासन है, अच्छी पिक है, राइट हैंड बैट्समैन है, स्पिनर्स को भी अच्छा खेलेगा, फास्ट बॉलर को भी अच्छा खेलेगा। यहाँ से इसको ही लेके जाना अपनी टीम में, ठीक है। अब यहाँ पर जॉनी बेयरस्टो की बात करें तो ओपनिंग करने के लिए आएगा। देखो यहाँ पर दोस्तों इसका सेवेंटी फोर परसेंट सिलेक्शन है, स्मॉल लीग में लेके आ सकते हो, ग्रैंड लीग में लेकिन इसको ड्रॉप कर देना। क्यों ड्रॉप करने की बात कर रहा हूँ पता है, जो सामने वाली टीम का जो फास्ट बॉलर है ना वो इसका विकेट निकाल देगा स्टार्टिंग में ही, ठीक है, इसका विकेट निकाल देगा। तो भाई इसको आप लोग ड्रॉप कर सकते हो ग्रैंड लीग के टीम में, स्मॉल लीग में लेके जरूर आना, नहीं तो आप एक तरफा हार जाओगे दोस्तों यहाँ पर, क्योंकि सेवेंटी फोर परसेंट सिलेक्शन है इसका, ठीक है। वहीं पर आपको मैं ट्रम्प कार्ड प्लेयर बताता हूँ। यहाँ पर जितेंद्र शर्मा बाईस परसेंट सिलेक्शन है मेरे भाई, और यहाँ पर पंजाब पहले बैटिंग करे फर्स्ट इनिंग में, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, आराम से इसको लेके जाना, ड्रॉप करने की गलती मत करना, ठीक है। यहाँ से दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पर फिलहाल दो ही विकेट कीपर को अपनी टीम में रख रहे हैं। यहाँ से हमने जॉनी बेयरस्टो को अपनी टीम से ड्रॉप किया हुआ है, लेकिन स्मॉल लीग में लेके आना भाई, नहीं तो आप बोलोगे Play Fantasy वाला तो भाई जॉनी बेयरस्टो को ड्रॉप किया हुआ था, मेरे भाई ग्रैंड लीग में ड्रॉप कर रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर बैटिंग में सबसे पहले बात करेंगे शिखर धवन का, नब्बे परसेंट सिलेक्शन है, एक टीम के, इस टीम के एक ओपनर को हमने ड्रॉप किया हुआ है, एक ओपनर को हम लोग अपनी टीम में लेके जाने वाले हैं। 210 पॉइंट अभी तक दे चुका है, 90% सिलेक्शन है, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, टीम का, टीम का कैप्टन है। अच्छी पारी आपको इस मैच में खेलता हुआ दिख जाएगा, रिस्पॉन्सिबल पारी आपको खेलता हुआ दिख जाएगा, आराम से लेके जरूर जाना अपनी टीम में, ठीक है। वहीं पर ट्रेविस हेड की बात करें, 85% सिलेक्शन है, एक एक सौ सड़सठ पॉइंट अभी तक दे चुका है। पहले मैच में इन्होंने काफ़ी ताबड़तोड़ बैटिंग किया था मेरे भाई, काफ़ी ताबड़तोड़ बैटिंग किया था, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों देखो, ये भी ओपनिंग करने के लिए आएंगे, ठीक है। थोड़ा सा इनके साथ में क्या है पता है, ये भाई खेलना चालू करते हैं ना तो रुकते ही नहीं, बल्ला फेंकते ही जाते, फेंकते ही जाते, फेंकते ही जाते। उसमें क्या रहता है, बॉलर जो चालाक बॉलर रहता है ना, एक ऐसा बॉल फेंकेगा भाई आउट होके चले जाएंगे। लेकिन दोस्तों इस मैच में देखो इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहने वाला है, इसको भी अपनी टीम में हम लोग लेके जाने वाले हैं। अभिषेक शर्मा की बात करें तो 92% सिलेक्शन है, दो सौ उनहत्तर पॉइंट अभी तक दे चुका है दोस्तों, ठीक है। इसको मैं तभी अपनी टीम में रखूंगा जब यहाँ पर एसआरएच पहले बैटिंग करेगी। सेकंड इनिंग में नहीं अच्छा खेल पाता मेरे भाई, फर्स्ट इनिंग में अच्छा खेलता है और फिनिशिंग का रोल अदा करके जाता है, अठारहवें बीसवें ओवर तक भाई खेलता रहता है और भाई आराम से रन बना के चले आता है। लेकिन सेकेंड इनिंग में इसका रिकॉर्ड इतना गंदा है कि भाई ये आउट होकर चले आता है। सेकेंड इनिंग में अभी तक इसने तीस रन से ऊपर बनाया ही नहीं है मेरे भाई, ठीक है। तो इसको फिलहाल के लिए हम लोग अभी ड्रॉप करके चल रहे हैं अपनी टीम से। स्मॉल लीग में आप लोग जरूर लेके आना, ग्रैंड लीग में ड्रॉप कर रहे हैं, ठीक है। अब वहीं पर बात करेंगे पी सिंह का। दोस्तों देखो पी सिंह भी इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहेगा। इकतालीस परसेंट सिलेक्शन है, एक सौ छप्पन पॉइंट अभी तक दे चुका है। इंपॉर्टेंट तब रहेगा दोस्तों यहाँ पर जब पहले पंजाब पहले बैटिंग करेगी, ठीक है। आप रिस्क लेते हो तो सेकंड इनिंग में भी लेके जा सकते हो, लेकिन भाई जो इसकी अच्छी पारी अभी तक आई हुई ना आईपीएल में, फर्स्ट इनिंग में आई हुई है, ठीक है, फर्स्ट इनिंग में आई हुई। ऐसे हम लोग तुक्के पर प्रेडिक्शन नहीं देते, पूरा रिकॉर्ड्स देखते दो तीन साल का आईपीएल का, कौन सा प्लेयर कितने इनिंग में कैसा खेला है, फर्स्ट इनिंग में सेकंड इनिंग, उसके आधार पर हम लोग प्रेडिक्शन देते हैं मेरे भाई, ठीक है। हम लोग भी चाहे तो स्टैट्स आपको दिखा सकते हैं, लेकिन हम लोग वैसा नहीं करते, हम लोग सीधा आपको प्रेडिक्शन बताते हैं कौन सा प्लेयर को आपको कब रखना है, कैसे रखना है, ठीक है। तो यहाँ से दोस्तों देखो पी सिंह को आपको फर्स्ट इनिंग में रख के जाकर जाना है, अदरवाइज सेकेंड इनिंग में इनको ड्रॉप कर दीजिएगा। अब यहाँ पर दोस्तों देखो शशांक सिंह है जो कि भाई पिछले मैच में इन्होंने काफ़ी गजब की बैटिंग किया था और इन्हीं की वजह से टीम इनकी विन की थी, एक सौ तिरपन पॉइंट दिया है। फिर से पंजाब फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करेगी ना, एक टीम में ग्रैंडली ट्राई कर लेना, हालांकि इस मैच में आपको फ्लॉप होता हुआ दिख जाएगा, लेकिन एक टीम में आप जरूर ट्राई कर लीजिएगा। बाकी यहाँ पर दोस्तों देखो अब्दुल समद और यहाँ से ए शर्मा, दोनों को आप अपनी टीम से ड्रॉप करके चल सकते हो। दोस्तों दोनों ही फ्लॉप प्लेयर हैं, कोई काम के नहीं है, ना ही ग्रैंड लीग में ना ही स्मॉल लीग में, दोनों जगह से आप ड्रॉप कर देना, आपकी टीम एक नंबर बन जाएगी मेरे भाई, ठीक है। यहाँ से आप यहाँ पर दोस्तों इसको ध्यान में रखना, पी सिंह के ऊपर इसको फर्स्ट इनिंग में रखना है। बाकी यहाँ से दोस्तों अभिषेक शर्मा को भी फर्स्ट इनिंग में रखना है, ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग में लेके आना जरूर इसको, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग ऑलराउंडर में आ गए, तो सबसे पहले मेरे भाई बात करेंगे सैम करन का। 92% सिलेक्शन है, दो सौ अड़तालीस पॉइंट दे चुका है, चार ओवर पूरे करेगा, लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर है, प्लस चार नंबर पे बैटिंग करने के लिए आ रहा है। इससे अच्छा कैप्टन का चॉइस आपको इस मैच में पूरी इस प्लेयर्स में किसी की नहीं है, ठीक है। इंपॉर्टेंट पिक है, आराम से लेके जाओ भाई, इससे ज़्यादा आपको कुछ बताऊंगा नहीं। एडम मार्करम की बात करें तो 92% सिलेक्शन है, एक सौ सत्तानवे पॉइंट दे चुके हैं। Right hand batsman, off break bowler है। सामने वाली टीम में लेफ्ट हैंड बैट्समैन, तो उनके सामने बॉलिंग आपको करता हुआ दिख जाएगा। दो से तीन ओवर आपको अगर इस मैच में ओवर करता हुआ दिख जाए तो कोई भी आश्चर्यजनक वाली बात नहीं रहेगी। और अगर एक विकेट भी लेके चले गया ना और भाई तीस पैंतीस रन बना दिया ना, तो आपके लिए भाई प्लस पॉइंट हो जाएगा। आराम से भी अपने इस मैच में अपने टीम में लेके जाइएगा जरूर, ठीक है। वहीं पर सिकंदर राजा की बात करें तो बीस परसेंट सिलेक्शन, पिछले मैच में उतना कुछ खास ही कर नहीं पाए थे, आराम से अपनी टीम से ड्रॉप करके चल सकते हो। हाँ, अगर पंजाब पहले बैटिंग करेगी ना, फिर से ट्राई करना इसको अपनी टीम में, फ्लॉप नहीं होएगा, पॉइंट्स देगा, हो सकेगा इस मैच में बॉलिंग भी कराएगा। अगर भाई लाइनअप आने के बाद मालूम पड़ेगा भाई ये पाँचवा बॉलर है, छठा बॉलर है पंजाब का, और भाई तीन से चार ओवर बॉलिंग आपको इस मैच में करता हुआ दिखे, तो भाई आराम से अपनी टीम में रख लेना, ठीक है। मैं तो टेलीग्राम पर तो आपको बता ही दूंगा क्या करना है कैसे करना है, आप लोग टेलीग्राम भी ज्वाइन करके रख लेना। डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में लिंक है, वीडियो देख रहे हो ना, टाइटल पे क्लिक करो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन हो जाएगा, वहाँ से ज्वाइन कर लो, नहीं तो कमेंट सेक्शन में जहाँ से आप लोग कमेंट करते हो वहाँ से आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो मेरे भाई, ठीक है। सिकंदर रजा इंपॉर्टेंट रहेगा, इस बात को ध्यान में रखना। बाकी यहाँ पर भाई बात करेंगे सबसे पहले यहाँ से अहमद की, ठीक है। बत्तीस परसेंट सिलेक्शन, एक सौ भाई इकसठ पॉइंट अभी तक दे चुका है। बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से आपको इससे उम्मीद करनी चाहिए, लेकिन ज़्यादा उम्मीद आपको यहाँ से बॉलिंग से करना चाहिए। पूरे चार ओवर बॉलिंग करने वाला है और इस मैच में भी आपको दोस्तों एक से दो विकेट आपको निकालता हुआ दिख जाएगा। यहाँ इसको भी हम लोग अपनी टीम में लेके जाने वाले। बाकी नीतीश रेड्डी दोस्तों फ्लॉप प्लेयर है, कोई काम का नहीं मेरे भाई, सिलेक्शन बेस पे नहीं बताता हूँ मैं, लेकिन यार देखो जो प्लेयर मेरा मतलब गट फील आता है ना कि इस मैच में नहीं चल सकता, तो मैं भाई उसको फ्लॉप करवा ही देता हूँ, भले वो भाई नाइन्टी परसेंट सिलेक्शन वाला प्लेयर हुए चाहे दो परसेंट वाला सिलेक्शन वाला प्लेयर रहे, मैं नहीं सिलेक्शन बेस पे टीम बनाता हूँ, ठीक है। तो भाई नीतीश रेड्डी को भी भाई फ्लॉप करेंगे, ड्रॉप करेंगे अपने टीम से, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग बॉलिंग में सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर अर्शदीप सिंह का मेरे भाई, अड़तालीस परसेंट सिलेक्शन, एक सौ बारह पॉइंट दे चुका है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है दोस्तों, ठीक है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, आई आई इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ठीक है। पंजाब पहले बॉलिंग करेगी तब भी इंपॉर्टेंट रहेगा, सेकंड इनिंग में बॉलिंग करेगी तब भी इंपॉर्टेंट रहेगा। हाँ, फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग करो तो आप इसको वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो, इस बात को ध्यान में रखिएगा। बाकी यहाँ पर कगिसो रबाडा की बात करो तो भाई सेवेंटी एट परसेंट इसका सिलेक्शन, अठहत्तर परसेंट, एक सौ छिहत्तर पॉइंट अभी तक ये दे चुका है इस टूर्नामेंट में, ठीक है। फर्स्ट इनिंग में उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहता मेरे भाई जितना ही सेकंड इनिंग में इंपॉर्टेंट रहता है। सेकंड इनिंग में काफ़ी गजब की बॉलिंग करता है, इस बात को ध्यान में रखना। और सेकंड इनिंग में आपको इस मैच में दोस्तों तीन से चार विकेट भी निकालता हुआ दिख सकता है, ठीक है। अर्शदीप सिंह को हम लोग अपनी टीम में फिलहाल अपनी अभी के लिए रख लेते हैं। बाकी देखो कगिसो रबाडा को दोस्तों सेकंड इनिंग में रखेंगे, अभी के लिए इसको मैं अपनी टीम से ड्रॉप कर रहा हूँ, ठीक है भाई। सिलेक्शन बेस में हम लोग टीम नहीं बनाते दोस्तों, ठीक है। अगर आप भीड़ चाल चलोगे तो ना ही आप ग्रैंड लीग विन कर पाओगे, ना ही आप स्मॉल लीग विन कर पाओगे। थोड़ा सा आपको यहाँ से ऐसा हट के चलना पड़ेगा भाई, ठीक है, तब भी आप स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग विन कर पाओगे। बाकी यहाँ पर पैट कमिंस की बात करें तो एटी वन परसेंट सिलेक्शन है, टीम का कैप्टन है, काफ़ी गजब की बॉलिंग कर रहा है, एक सौ उनहत्तर पॉइंट अभी तक दे चुके हैं, पूरे चार ओवर बॉलिंग फिक्स है, प्लस यहाँ पर बैटिंग आ गई तो बीस तीस रन आपको बैटिंग से भी दे सकता है। इससे अच्छी आपको कहाँ मिलेगा प्लेयर, आराम से अपनी टीम में रख के जाओ। बाकी यहाँ पर हर्षल पटेल की बात करें तो भाई इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ग्रैंड लीग का टॉप पिक है, स्मॉल लीग का टॉप पिक है दोस्तों, ठीक है। आराम से लेके जाना। कटर्स काफ़ी अच्छा फेंकता है, स्लोअर काफ़ी इसका अच्छा है, फर्स्ट इनिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा दोस्तों, ठीक है। आराम से लेके जाना, पंद्रह परसेंट सिलेक्शन उठा लो अपनी टीम में, ग्रैंड लीग में भी स्मॉल लीग में भी मेरे भाई। एक तरफा आपको स्मॉल लीग में क्लीन स्वीप करा के जाने वाला है फर्स्ट इनिंग में। बाकी यहाँ पर मेरे भाई बात करेंगे भुवनेश्वर कुमार का, अठारह परसेंट सिलेक्शन है, अभी तक इसने इकतालीस पॉइंट दिया है, अभी तक ये रिदम में नहीं दिख रहा है, ठीक है। आपको पावर प्ले में बॉलिंग करता हुआ दिख जाएगा, मिडल ओवर में बॉलिंग करता हुआ दिख जाएगा, हो सकेगा एक ओवर आपको ये डेथ में भी बॉलिंग करता हुआ दिख जाएगा, ठीक है। अगर यहाँ पर एसआरएच पहले बॉलिंग करती है ना तो थोड़ा आप इसके ऊपर रिस्क ले सकते हो अपनी टीम में रखने का, ठीक है। सेकंड इनिंग में मत रखना मेरे भाई, ठीक है। सेकंड इनिंग में यहाँ पर ड्यू गिरने लगेगी, इसकी अच्छी खासी कटाई पटाई हो जाएगी, ठीक है। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। बाकी मेरे भाई यहाँ पर बात करेंगे टी नटराजन, जो कि इस मैच में इसको ही हम लोग अपनी टीम में रखने वाले। भाई क्या ही गजब की बॉलिंग कर रहा है, 112 पॉइंट अभी तक दे चुका है, इकतीस परसेंट इसका सिलेक्शन है, इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, वाइस कैप्टन के लिए अच्छा चॉइस है फर्स्ट इनिंग में एसआरएच अगर पहले बॉलिंग करेगी, और इसी को हम लोग अपनी टीम में रखेंगे, मैं अभी से बता दे रहा हूँ आपको। बाकी यहाँ पर मार्कंडे की बात करें तो सेकंड इनिंग का प्लेयर है, अभी तक इसने नाइन्टी सेवन पॉइंट दे चुका है, छः परसेंट सिलेक्शन है। रिस्क लेते हो मेरे भाई grand league mini grand league में इसको जरूर ट्राई कर लेना है। एसआरएच अगर सेकंड इनिंग में बॉलिंग करेगी, फर्स्ट इनिंग में अगर इसने रन बना दी ना इसकी टीम ने, तो सेकंड इनिंग में आपको एक से दो विकेट आपको निकालता हुआ दिख जाएगा, ठीक है। बाकी यहाँ पर हरप्रीत बरार की बात करें तो भाई फर्स्ट इनिंग का प्लेयर है, 25 परसेंट सिलेक्शन है, 175 पॉइंट अभी तक दे चुका है। आप रिस्क लेते हो तो इसको भी अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो, लेकिन मैं नहीं ट्राई करूंगा क्योंकि मुझे लग रहा है दोस्तों इस मैच में फ्लॉप हो जाएगा, ठीक है। आप चाहो तो अपनी टीम में लेके जा सकते हो मेरे भाई, ठीक है। जयदेव उनादकट की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों देखो पाँच परसेंट सिलेक्शन है, अभी तक इसने इक्यासी पॉइंट दिया। एस आर एच पहले बॉलिंग करेगी तो एक टीम में ग्रैंड लीग के इसको रोटेट कर सकते हो, एक टीम से ज़्यादा मत रोटेट करना। Left left fast left arm fast bowler है, काफ़ी अच्छी बॉलिंग कर रहा है, अभी रिसेंट फॉर्म इसका ठीक ठाक चल रहा है, तो उसी को देखते हुए इसको आप अपने एक ग्रैंड लीग की टीम में आप इसको रख सकते हो फर्स्ट इनिंग में, ठीक है। अगर एस आर एच पहले बॉलिंग करेगी तो यहाँ से हम लोग दोस्तों रखेंगे अपनी टीम में टी नटराजन को, तो हमारी टीम बन गई है, ठीक है, हमारी टीम बन गई है। हमने यहाँ पर एस आर एच के फेवर में टीम बनाया हुआ, पंजाब के फेवर में नहीं बनाया हुआ। पंजाब के पाँच प्लेयर है, हैदराबाद के छः प्लेयर है। अब कैप्टन वाइस कैप्टन की बात कर लेते हैं, जो कि भाई आपको ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग में विन कराता है। तो मेरे भाई कैप्टन तो सैम करन ही रहने वाला है, ठीक है, कैप्टन सैम करन रहेगा और वाइस कैप्टन मेरे भाई यहाँ से रहने वाला है। एस आर एच अगर पहले बॉलिंग करेगी तो पैट कमिंस रहेगा, और यहाँ पर अगर पंजाब पहले बॉलिंग करेगी तो मेरे भाई यहाँ पर रहने वाला है अर्शदीप सिंह, ठीक है। फिलहाल के लिए मेरे भाई चलो अर्शदीप सिंह को हम लोग अपनी टीम का वाइस कैप्टन बना दिया। मैं आपको यहाँ पर टीम का प्रीव्यू दिखा देता हूँ। तो दोस्तों टीम का प्रीव्यू है, यहाँ पर विकेट कीपर में हमने दो विकेट कीपर को रखा हुआ है, हेनरिक क्लासन, जितेंद्र शर्मा। बैटिंग में यहाँ पर शिखर धवन है, ट्रेविस हेड है, बाकी ऑलराउंडर में सैम करन है, एडम माकरम है और यहाँ पर अहमद है, ठीक है। बॉलिंग में यहाँ पर चार बॉलर्स को रखा हुआ है, दो बॉलर्स हमने यहाँ पर पंजाब के रखे और दो बॉलर हमने यहाँ पर हैदराबाद के रखे हुए। कैप्टन देखोगे तो सैम करन है जो कि पूरे चार ओवर बॉलिंग करेगा और यहाँ पर चार नंबर पे आपको बैटिंग करता हुआ दिख जाएगा। इससे अच्छी चॉइस इस मैच के लिए कैप्टन के लिए कोई भी नहीं है। यहाँ पर वाइस कैप्टन हमने अर्शदीप सिंह को रखा हुआ, आप यहाँ से कुछ अलग कर सकते हो मेरे भाई। वाइस कैप्टन के लिए पैट कमिंस के साथ में जा सकते हो, वाइस कैप्टन के लिए यहाँ पर शिखर धवन के साथ में जा सकते हो और वाइस कैप्टन के लिए भाई यहाँ पर हेनरिक क्लासेन के लिए भी जा सकते हो। काफ़ी अच्छी पिक है, फर्स्ट इनिंग में जरूर ट्राई कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी मेरे भाई जितने भाई लोग इस वीडियो को देख रहे हैं ना, रिक्वेस्ट है सभी से, इस वीडियो को सबसे पहला प्रत्येक सदस्य वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा। देखो आपसे हमको कुछ भी नहीं लेना है, मेहनत हम लोग करेंगे ग्रैंड लीग आपको विन कराएं, विन कराने के लिए, ठीक है। तो आपका फ़र्ज़ बनता है मेरे भाई, जितने वीडियो इस भाई लोग, जितने लोग देख रहे हैं ना इस वीडियो को भाई लोग, सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा भाई, और कुछ नहीं चाहिए आप लोगों से। बाकी आप लोग टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हो, टेलीग्राम का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दोनों जगह पर दिया हुआ है, आप चाहो तो ज्वाइन करके रख सकते हो, क्योंकि वो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो भी हमारी फाइनल टीम रहती है ग्रैंड लीग की और स्मॉल लीग की, ठीक है, दोनों टीम हम लोग वहाँ पर टेलीग्राम पर ही डाल देते हैं, तो आप लोग टेलीग्राम भी चैनल ज्वाइन करके रख लीजिएगा। जितने भाई लोग जुड़े डेली के भाई पैसा कमा रहे स्मॉल लीग में, और आप भी कमा सकते हो मेरे भाई, ठीक है। डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में लिंक है, चैनल ज्वाइन करके रख लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों।